तो इस कुछ दिन पहले मुझे कमेंट आया था कि सर दो speaker हैं, दोनों speaker को एक एम्पलीफायर के साथ कनेक्ट करना है, एट एट ओम्स के speaker हैं, बट कस्टमर की डिमांड ये है कि वो कभी एक speaker बजाना चाहता है, कभी दो speaker बजाना चाहता है अपने नीड के अकॉर्डिंग। तो ऐसा क्या सेटअप करें कि उसको ज़्यादा तकलीफ़ ना हो, क्योंकि नॉर्मली अगर आपके पास एट एट ओम्स के दो speaker है, आपने उसको पैरेलली कनेक्ट कर दिया तो इक्विवेलेंट इंपेडेंस फोर ओम्स होता है, और उस हिसाब से अगर आप एम्पलीफायर के साथ कनेक्ट कर देंगे तो होगा क्या कि जब आप एक speaker बजाना चाहेंगे, उसको डिस्कनेक्ट करेंगे तो वो ऑलरेडी आपका वायरिंग फोर ओम्स में है और आपका speaker का इक्विवेलेंट इंपेडेंस क्या है एट ओम्स हो जा रहा है, क्योंकि एक speaker कनेक्ट किए हैं। ठीक है, तो उस हिसाब से आप बार बार वायरिंग तो करते नहीं रहेंगे कोई भी दुकानदार या फिर कोई भी shop में अगर आपने सिस्टम सेटअप किया है तो बार बार तो आप उसको चेंज नहीं करेंगे। तो ऐसा क्या किया जाए जिससे आपका जो प्रॉब्लम है वो एक ही बार में सॉल्व हो जाए कि एक या दो बटन दबाएं और आपका जो सेटिंग है वो चेंज हो जाए, कभी आप एक speaker बजा सके, कभी आप दो speaker बजा सकें। तो बहुत सिंपल सा सॉल्यूशन है। जैसे आप देख सकते हैं दो speaker है हमारे पास एट एट ओम्स के, इसको speaker वन मान लेते हैं, इसको speaker टू मान लेते हैं। अब दोनों के टर्मिनल हैं प्लस माइनस और सेकंड के भी प्लस और माइनस होते हैं। आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इसको पैरेलल कनेक्ट करना रहेगा। माइनस को माइनस के साथ, मतलब पहला speaker का माइनस है दूसरे speaker के माइनस के साथ कनेक्ट कर देना है डायरेक्टली। ठीक है, उसके बाद जो सेकंड अपना जो प्लस पॉइंट है, दोनों के प्लस पॉइंट के बीच में आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे आप इसको कनेक्ट करेंगे उसके बीच में आपको एक स्विच, वन वे स्विच लगा देना है। ठीक है, ये बंद चालू होगा तो इससे आपका जो speaker का है वो डिस्कनेक्ट होगा, एक speaker डिस्कनेक्ट होगा या फिर दोनों आपस में जुड़ जाएगा। तो जैसे आपने ये कर दिया तो यहाँ तक आपका जो Connection है कंप्लीट हो जाता है। अब दोनों में से कोई भी speaker के एंड से आप क्या करेंगे, प्लस और माइनस जो speaker का डायरेक्ट कॉन्टैक्ट है वहाँ से आपको प्लस और माइनस से एक दो वायर निकालना है, प्लस के लिए और माइनस के लिए। अब ये दोनों वायर को आपको एक जैक के साथ जोड़ना है, जिसको three point five M M jack, जो टी आर एस जैक होते हैं, जिसमें आपका एक टिप होगा और एक स्लीव होगा, वो वाला के साथ आपको ये वायर को कनेक्ट करना है। स्लीव को जो रहता है वो आपको माइनस जो आपका ब्लैक वाली वायर रहेगा उसके साथ कनेक्ट करना रहेगा, और जो टिप पॉइंट रहेगा जो ऊपर वाला रहता है उसके साथ आपको प्लस वाला लाइन कनेक्ट करना रहता है। ठीक है, इस तरीके से आपका जो speaker का सेटिंग था यहाँ तक कंप्लीट हो जाता है। अब होगा क्या, जैसे आप बटन दबाएंगे, मतलब बटन चालू करेंगे, आपका ये दोनों speaker आपस में जॉइंट हो जाएगा, और जैसे ये जॉइंट हो जाएगा तो इसका जो इम्पिडेंस है वो चेंज हो जाएगा। दोनों speaker को आपस में जैसे जुड़ जाता है तो आपका एट प्लस एट आपका मतलब जो अगर पैरेलली कनेक्ट करते हैं तो ये फोर ओम्स हो जाता है। तो आप फोर ओम्स के हिसाब से इसको कनेक्ट कर सकते हैं। और जैसे ही आप इसको बटन को बंद करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे आपका एक speaker डिस्कनेक्ट हो जाएगा, तो एक speaker की इंपिडेंस वैल्यू आएगी जो कि एट ओम्स होगी। ठीक है, और इस जो सौ आप पिन देख रहे हैं इसको उसी के अकॉर्डिंग सेट करना रहेगा। अब वो कैसे करेंगे वो भी आपको बता रहा हूँ। नॉर्मली जो हमारा एम्पलीफायर होता है उसके पीछे टर्मिनल स्ट्रिप्स होते हैं, तो उसमें आपको कॉम मिलेगा, फोर ओम्स मिलेगा और एट ओम्स मिलेगा। कॉम, फोर ओम्स और एट ओम्स।
ओके, अब जैसे आपको ये मिलता है तो अब आप क्या कर सकते हैं, सिंपल है, आपको एक जो आपका जैसे मैंने बताया three point five M T R S jack होता है, इसका जैक सॉकेट भी मिलता है मार्केट में, कुछ इस तरीके का होगा, आपको जैक सॉकेट दिखेगा, ठीक है। जहाँ पे ये वाला जो आपका जैक है ये इंसर्ट करेंगे तो कनेक्शन कंप्लीट होता है। तो अब ये जो सॉकेट है, अब आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो सॉकेट है इसमें आपको दो पिन मिलेगा, एक प्लस के लिए एक माइनस के लिए, ठीक है। जब आप मल्टीमीटर आप यूज़ करेंगे तो उसके साथ आपको पता लग जाएगा कि कौन सा ग्राउंड है कौन सा प्लस के लिए रहेगा। अब उसको क्या करना रहेगा, आपको जो माइनस वाला टर्मिनल रहेगा उसको कॉम के साथ कनेक्ट करना है और जो प्लस वाला टर्मिनल उसको फोर ओम के साथ करना रहेगा। ये पहला स्लॉट रहेगा, ठीक है, पहला स्लॉट के लिए जिसको आप मान लीजिए फोर ओम्स का स्लॉट है। फिर एक और स्लॉट बनाना पड़ेगा, मतलब एक और जैक सॉकेट ले, ले, लेना पड़ेगा आपको, और इसमें आपको कॉम कनेक्ट करना रहेगा और एट ओम्स कनेक्ट करना रहेगा, और इसमें नीचे आप लिख सकते हैं एट ओम्स, ठीक है। इस तरीके से वायरिंग कंप्लीट हो जाती है। एक बॉक्स रेडी कर लीजिए आप, ताकि थोड़ा इजी हो जाए एक्सेस करना। जहाँ पे आपका जो speaker वाला स्विच है वो एक आ जाएगा, यहाँ पे एक स्विच आ गया, और ये दोनों सॉकेट को आपको इस तरीके से इसमें सेट कर देना है ताकि कस्टमर ज़्यादा दिक्कत ना करना पड़े, इस तरीके से। और इसमें अच्छे से लिख दीजिए फोर ओम्स के लिए है ये, एट ओम्स के लिए। अब आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो भी उनका डेस्क है उसके आसपास इसको फिट कर दीजिए और पूरा वायरिंग को वहाँ तक बिछा के ले जाइए। अब आप क्या करेंगे, सिंपल है, जैसे आपने आ, आपको एक speaker बजाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहला चीज़ आपको जो स्विच है उसको बंद करना पड़ेगा, और उसके बाद जो इसका जो जैक मैंने बताया था, जो थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक है, इसको आपको एट ओम्स में डायरेक्ट कनेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। कस्टमर के जस्ट बाजू में जहाँ पे उनका डेस्क रहता है उनके जस्ट बाजू में आपको मिल जाएगा वो बॉक्स मिला हुआ, जस्ट आप उसको बस निकालेंगे सॉकेट, दूसरे लीड में डाल देंगे, तो ये आपका कनेक्शन कंप्लीट हो जाएगा और ईजिली आपका एम्पलीफायर रन करेगा, ठीक है। कनेक्शन चेंज करने के बाद आपको एम्पलीफायर ऑन करना है, उससे पहले नहीं करना है। उसके बाद क्या, वैसे तुरंत प्रॉब्लम नहीं आता है, बट कभी कभार ऐसा होता है कि सेटिंग चेंज करने से इशू आ जाता है, बट फिर भी आप ध्यान रखें कि जब कनेक्शन आप चेंज कर रहे हो, मतलब speaker वन को दो में कन्वर्ट कर रहे हो, तो आप एम्पलीफायर को बंद कीजिए और उसके बाद आप चलाएं, ठीक है। अब जैसे ही आपको दोनों speaker चलाना है, आपको क्या करना पड़ेगा, स्विच को ऑन करना रहेगा। जैसे ही आप स्विच ऑन कर देंगे दोनों speaker आपस में कनेक्ट हो जाएगा, जो इक्विवेलेंट इम्पेडेंस रहेगा वो फोर ओम्स बन जाएगा, और जो लीड रहेगी आपको निकाल के फोर ओम्स में कनेक्ट करना रहेगा, ठीक है। एट ओम्स के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, स्विच को बंद करना पड़ेगा, और फोर ओम्स के लिए आपको स्विच को ऑन करना पड़ेगा, और ऑन करने के बाद आपको जो लीड है उसको चेंज करके फोर ओम वाले सॉकेट में डालना रहेगा। इस तरीके से आपका जो पूरा कनेक्शन कंप्लीट हो जाएगा और आपका एम्पलीफायर के थ्रू आप अपने अकॉर्डिंग दो speaker या एक speaker को एक साथ चला सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक करना, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग.